सरकार भी सहयोग करें थे, बाकि सारे लोग सहयोग करना एक दोसी परिवार है उस परिवार नू बचाउन वास्ते सरकार दे वीच एक ग्रूप बन गया सी, वो ग्रूप उस दोसी परिवार नू बचा रहा सी एडवोकेट जिनरल साब नू तुरंथ परभावतों बर्खास्त करना चाहिदा है तिक उना दे रवाया ठीक नहीं रहा है नके सादे वीच कोर्ट क पूरा गोली कांड मामले विच हाई कोर्डे फैंसले नू कुमर विजे परताब सिंग वालो हाई कोर्ड विच ही डबल बैंच विच चनोती देती गई है और इस डिसुनवाई जडिया हो असेप्ट का लेती गई है और पंजाब सरकारते होड़ा नू साथ दिसंबर वास्ते जवाब तल्वी किती गई है गलबात भी कर लेने कौन विचे परताब सिंग नहीं सर्फ वड़ा फैंसला तुसी अर्जी दायर किती सी उस्ते वारे सुनवाई जडिया उस्ते डवल बैंच ने किती है ते अर्ज पंजाब अते हर्याना हाई कोट दा उस ओरड़नों वसी चैलेंज किता सी पंजाब अते हर्याना हाई कोट दे डिविजन बेंच दे सामने ओस दिसंवाई होई है तो वो सब्सक्राइब है अपील है अपील अडिमित होगई तो थैन नोटिस ऑफ मोसर इसू हो गया है ते से कोशिश कितीसी कि ऐ अपील सरकार वॉलों फाईल हुए लेकिन सरकार वॉलों अपील नहीं फाईल किती गई तो मैं आपने वो निजी तोरते अपील फाइल किती से अपनलम भ diving जड़ेते आजवबसी भीज़ाइची छिल कि कि सरकार सहयोग करें कि पहला भी सरकार भोलो प्रेस्णोट भी जारी होया थी बेर दिता गया सी कि यह चैलेंज किता जाओ वा लेकिन हो चेलेंज में नहीं किता मांजोग सेयं सहावदार itine ौडर भी शिए लेकिन उसदी compliance नहीं होई इसी बात देविच मैं नुए पता लगया कि Supreme Court देविच कोई SLP फाइल होई है हाल फिलहाल लेकिन मैं तो यही बेंति करांगा कि सरकार भी सहयोग करें थे क्युンकि जकर इंसाफ होना है तो जो साठी अक Наук कर्षा है वो मान जयक मादारीस कहते हैं कर दो तो उसनमाई रुक गई है, इंसाफ होना है, तो उसे रिपोर्ट दियाधारते इंसाफ होगा. सिर्फ एक कासगदा हूं, कि आज तक किसे ने भी रिपोर्ट दे एक लाइन दे उते, कोई टिका टिपड़ी नहीं किती, क्यों कि जो रिपोर्ट है, वो चलान है, जो तो चलान फाइल हो जन्दा है, तो चलान दा ट्राइल होन्दा है, जो तो सेशन अदालत फरीद कोट ने चलान दो एक्सेप्ट कर लिया, तो उस दा ट्राइल होना चाहिदा है, जो तो ट्राइल हो जाएगा, फिर पता लेगा कि सचाई की है, गवाहां दा बयान होना जरूरी हुंदा है जिकर गवाहां दा बयान नहीं हुंदा है उस तो पहला कोई डिशीजन नहीं ले सकदा कि ओदेविच की खराबी है जांकि मतलब कोई कमी है ट्राइल तो पहला एस सीटेत नहीं अना स्वाल है उस रिपॉर्ट दा वोई एक पैरर गला में काफी चैनला तरह आप freaking 2 जनानु रिपोर्ट दा एबी सीडी पता नहीं है जो उस रिपोर्ट दे बारे मतलब उना दे सामने रख दो तो समझ दे विच भी नहीं आओगी एक क्लाइन समझ दे विच नहीं आओगी वो भी राजनितिक तौरते टिपड़ियां कर रहें तो ओ मैं कहांगा कि यह सारा कु तो वो ज्यादा वधिया रहेगा बजाए कि अनु पॉलिटिसाइड जो किता जा रहा है वो गल्थ हो रहा है अब बार बार यही किया विचे आप दोसी परिवार है मतलि एक ग्रूप बढ़ गया शी वो गुप यूस दोसी परिवारा किसे हो राजनितिक दलतो संमंध रखदा है लेकिन इस सर्कार दे वीच भी एक ग्रूप बचाऊ वास्ते आगया शी या वनाने सारा कुछ क्राया वा नहीं आ NBC करी सो पयून्य जो सजया मिले पहला आया यह सिगे सरकार ही बनाए सिगे 2019 दा एलेक्शन वी जो पार्लियमेंट दा सिगा वह भी उनने ऐसे ग्राउंड दे उते लड़िया सी लेकिन हुन उनना दा एलाइंस बन गया सी एक हिडन एलाइंस उस दे तहत उनने सारा काम कराया सी पंजाब सकार हर फ्रंट ते फ्रिल साबित होई हुन तक करन कई वाइदे किते के सी दो यह स्तारा में वाइदे जड़े वफा नहीं हुए एस बिले तो मैं सिरफ ऐसे पॉइंट दे उते गल करांगा क्योंकि जो यह पॉइंट है जो बेद्वी दा बेशक बेद्वी दे केस दी परताल कोई हो रेसाइटी कर रही है पहिलां वो सीब्याइब लों किती जा रही सीगी लेकिन जो गोली कांड दा मसला है खासकर कोट का पूरा दा वो मेरे बलों तक्रिवन कंप्लीट हो गया सी 15 मार्च दोजारी कि उनुमें ऐलान भी कर दीता सी कि तप्तिस मुकमल हो है एस करके सारा कुछ देविच आया लेकिन जो बहबलकला केस है वोस केस देविच जो साड़ा चलान सीगा साधी रिपोर्ट सीगी ओस दे उते मांजोग सेसन अदालत फरीद कोट देविच सुनवाई चल रही है तो दे उते कोई किंतु परंतु नहीं है तो हमें किलियर क मैं तो मांजोग सीम सापनों यही बेंती करांगा कि एडवोकेट जिनरल सापनों तुरंत परभावतों बर्खास्त करना चाहिए है क्योंकि ओना दा रवाया ठीक नहीं रहा है ना केसा देविच और कुछ खास जानकर इस तर काफी लबी डिएट पागी ओना तो इलेक्श नहीं कोई नहीं कर सकते क्योंकि जो केस है हुन सब जुडाइस हो गया है मामला मांजोग पंजाब ते हर्याना हाइग कोट दे डिविजन बेंच दे सामने हैं ऐस करका एस दी सुनवाई हो लें दो और उस तो बाद आसी गल करांगे क्योंकि जदो तक मामला विचारा धीन है उस दे उते मेरिट दियाधार ते कोई गल नहीं करनी चाहिए दिया है देखो यह इन्साफ दी जंग है इन्साफ दी जंग जो आखरी जो होप हुंदा है आखरी उमीद जड़ी हुंदी है उदो तक लड़ी जान दी है क्योंकि सनु ए उमीद नहीं शी कि सरकारी पक ऐस तरीके देना बरताव करूगा लेकिन चलो सरकारी पक खेल होया लेकिन असी निजी तोरत है इस चीज नू आगे तक लेके जाओंगे जो जो कनूनी लड़ाई दे विच मदद करे एजडी टीब है ते जो सचाई सामने आना चाहिदा है तो सचाई ही पेस करें गोवर्मेंट दा भी तुसी ते रह अप्रील दा जो प्रेंस नोट देखोगे गवर्मेंट ऊसे स्टेंड ते कायम रहे ते उस इस इस्टेंड त है तब फिर वही पक में पेश करूगी जो असी चाहूंदे हैं तेस करके पार्टी लाइन तो उपर उठके पॉलिटिक्स तो उपर उठके एस देविच सचाही नूँ सामने ले आना सरकार्दा भी फर्ज बन्दा है एस करके मेरी बेंती है कि यह सारे पक जो साड़ी अपील है वह सपील नूँ सपोर्ट करना सर जो तड़को रिकॉर्ड तड़को हज़े है यह तड़को ले ले गया क्योंकि तुसी जिरो अस्तीफा देता ता रिकॉर्ड जड़ा वो किते हुन होएगा नहीं देखो असी ही रिपोर्ट मांजोग सेसन अदालत देविच दिता सी व उदो ही चैलेंज करना चाहिए था सरकार बोलो अपील दायर करनी चाहिए धीशिए नमी एसाइटी बनाके एक तरीके देनल उनाने मतलब एक करता कि यह अनु होड जयादा मतलब लों काउनदा मतलब एक रास्ता साफ कर दीथा क्योंकि नमी एसाइटी कुछ नमा नहीं कर सब्सक्राइब करें नमी एसाइटी भी करूगी जो उना नू कहा जाएगा वही करूगी नमी एसाइटी इस करके नमी एसाइटी दा कोई मतलब नहीं रंदा है आज दी तरीख के जोशी जड़ी नौर्थ वेचे लड़ना क्या समय देखो पहला भी अकाली दल देवीच ही सि लेकिन उना दा चोंड निसान बीजेपी दा हुंदा सी फुन आपनी पाटी देवीच जो ना दी आपनी माँ पाटी सी गी जो नू कोई फर्क नहीं पहेंदा है वहर एक ब्यक्ति दा अपना फर्ज है अपना राइट हुंदा है कि वह के तो अलेक्शन लड़दा है किस त अकाली दल दे निसान ते लड़नगे सानू कोई फर्क नहीं पहे रहा है अंतरो गठ बंदन फेर कंदे में तोड़े लीडर ही क्या रहे ने भी गठ बंदन जेड़ा अंतरों अंतर खाते चाल लेया बीजे बीजे लीडर टोटके अकाल दल चा रहें देखो सब तो बड़ गठ बंदन है कांग्रेस ते अकाली दल दा गठ बंदन है ऐस गठ बंदन नो तोड़ना बहुत जरूरी है बाकी गठ बंदन कोई माइने रखदा नहीं है जोशी ने के बियान देता भी जड़ी वी तरीस आम आली पारी दे पंजाद लीडर शेप यह ओ दिली दे रेमोर चल दिया दखो बयान देन वाले दा कोई वजूद नहीं है आज दी तरीक दे बिच लोका ने समझा देना है कि वो बंदा है कौन ते काम की करदा है उन्हें की किता जोड़ी शरकार सी गी दो हजार बारा दे बिच कांग्रेस दी कमजोरी करके वो बंदा जीत गया दो हजा बाद दो हजार बारा तो बाद तुसी देखो दो हजार चौदा देविच जदो मांजोग जेटली सहावाएं एमपी दा एलेक्शन शीगा ओ देविच भी इते बहुत बुरे तरीके देनाल हार हुई दो हजार सतारा देविच वो केंडिडेट आप हार गया दो हजार उन् परताप सिंग हजे लीडर नहीं बने हारे वो हुंदा कौन है बोलन वाला ओ दे बारे तो मैं बोलना नहीं चाहूंदा हूं मैंने जो उनु पीड की हुंदी है पहला ये पूछ लो औने मेरी बदली करवाई मैं SSP सिगा जो तो सारा कुछ कुछ क्राइम खतम हो गया सी बदली होई तो ये सारा लोका नू पता है न वसी तो वो दे बारे कुछ बोल दे नहीं तो उनु पीड की हुंदी है उनु पूछ लो तुसी असी तो देखो एस्ट्रेट पॉलिटिक्स करन वास्ते आया है असी किसे दे उते कोई एलिगेशन काउंटर एलिगेशन वास्त पांच महीन ने बनाना है तो परमात्मा ने बनाना है जनता दा फैसला आ गया है तुसी देख लेना के वाल मोहर लगना बाकी है सरकार जो है वो आमाधी पार्टी दी बन रही है लेकिन ऐसी चीज देविच एलिगेशन काउंटर एलिगेशन देविच नहीं जाना चाहूंदे है मैं पहला भी दस चुकिया है कि जैसे दिन कांग्रेस पार्टी आपना सीम पेस आलान करेगी आसी उसे दिन सीम पेस आलान कर देवांगे एदे विच कोई दिक्कत नहीं है महंगाई दी गलते हर कोई करदा पर महंगाई कटा आन वाले पास से कुई नहीं आ रहे है केंदर सरकार दी गल लेकिते हैं पाई पंजाब सरकार दी गल लेकिते हैं लगातार चीजां महंगी होड़े ने आम आदमे दी पहुंच तो हर चीज दूर हुन दी जा रही है सिलन करें दो किसी कि तरीके देपाए लोकी ड़की पिए मतलब मरम्मत बनें टहकरए तोक्रा मुंखाइ है लीडर रहे थाइयों dr. रहां हमा भाजब आता को पर्थ से वोटावास से वर्टे जन्ता है उस तो बाद जन्ता नो पांच साल पोई पुछ दव नहीं का लीडर ओज़ी देखो एस करके हुंदा है ना कि पांच किलो आटे ते एक सूट दे कपड़े दी राजनीती चल रही सी कि हुने राजनीती खतम हो रही है जन्ता जागरूप ह कुछ दूप हुगी है ताहिं मिलव आम लोका दी सरकार आ रही है आमादी पांटी इसरकार आम लोका दी शरकार होगी जसदे बीच पावर आम लोका दे हात नहीं नूट रहेगा तैस करके वो पांच साल अपना पावर बर्तन गे पहलाव की कर दे सी कि एक दिन ठपा लग के विचे चेरे हैगे ने चेरे नी कमी है तेन करोड पॉपलेशन है पंजाब दा पॉपलेशन तेन करोड है तो तुसी देख ले ना सारियां शिटा थे एक से स्तारां शिटा थे इस बारी आमाधी पार्टी जी तो बड़ा एलान कुमर विजे परताथ सिंगलों किता जारा पॉपलेशन होनगे तो सारा शीशा जड़ा साफ विखाई देवेगा क्यामापरसन मुकेश बावना सिकंद्र पॉपलेशन होनगे तो सारा शीशा साफ विखाई देवेगा परस रीचा दैनिक्स फिरा टीवी आमरी सर्ट अलीशा बेगम एक औरत द दुखी औरत ही समझ सकती है रोहानियते काली शक्तियां दी मालकन दुनिया द सब तो चमतकारी इल्म मेरे कोल है मेरे कीते नू कोई कट नहीं सकदा काला इल्म करना आते तोड़ना हार इक देवास दी गाल नहीं परिशानी जिमें लब मैरेज पती पतनी चे चकड़ा सोतन दुश्मन्त चुटकारा तलाक केस बुरे सपने विदेश जात्रा बुरी संगज नशा चुड़ोना विमारी चे दवा ना लगना वशीकरानिक सचाई है वशीकरन करवाओ मन चाहा प्यार पाओ क अलिशा बेगम दुटोना मनमोणी वशीकरन करवाओ जात तुडवाओ रुसेनु मनोना हुडे कॉल करो बाबा सलीम खान अठावी 109-7408